हेलो एवरीवन वेलकम तो माई चैनल कोमल्स किचिन एक्स्ट्रेस तो आज हम आपके साथ में व्रत वाली एक तम टेस्टी एंड क्रिस्पी आलो की कचोरियों की रेसपी शेयर करने जा रहे हैं तो रेसपी शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे तो चलिए आज की रेसपी शुरू करते हैं तो फराडी आलो की कचोरी बनाने के लिए हमने यहाँ पर बॉइल किये हुए आलो लिए हैं इन आलो को हमने अच्छे से मैश कर लेना है तो सारे आलो एकदम अच्छे से मैश हो चुके हैं अब इसके अंदर हमने एक चम्मच इतना काली मिर्च का पाउडर डालना है थोड़ी से हम ग्रेन चिल्ली डालेंगे ग्रेन चिल्ली को हमने हलका सा क्रॉश कर लिया है अब इसके अंदर हम सेंधा नमक यानी की व्रत वाला जो नमक आता है वो डालेंगे नीबू का रज डालेंगे तो अब इसके अंदर हम थोड़ी सी सुगर एड़ करेंगे तो सुगर इसमें ऑप्शनल है अगर आप चाहो तो इसे स्किप कर सकते हो अब इन सारी चीजों को हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है तो कचोरियां की स्टफिंग तयार हो चुकी है इसे हम साइट पे रख देंगे अब हम कचोरियां बनाने के लिए डो तयार करेंगे तो कचोरियां बनाने के लिए हमने यहाँ पे मिक्स फराडी आटा आता है वो लिया है यह इजिली कोई भी जनरल स्टोर पर मिल जाएगा आपको तो इस आटे को हम चान लेंगे अब इसके अंदर हम थोड़ा सा सेंधा नमा कैट करेंगी अब इसके अंदर हम थोड़ा सा तेल याट करेंगे आप चाहो तो गी भी आट कर सकते हो इसमें अच्छी से मिक्स कर लेंगे अब इसके अंदर थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इसका एक सॉफ्ट डो तयार कर लेना है तो हमारा डो तयार हो चुका है इसे हमने दस से पंदरा मिट के लिए ढखके रख देना है उसके बाद हम कचोरिया बनाना स्टार्ट करेंगे तो कचोरी बनाने के लिए हमने यहां पर थोड़ा सा डोका पोशन लिया है इस पर हम थोड़ा सा सूखा आटा लगा देंगे अब इसे हमने बेल लेना है तो इससे हमने ज्यादा मोटा भी नहीं बेलना है या फिर ज्यादा पतला भी नहीं बेलना है तो इस तरह से हमने पूरी जैसा बना के तयार कर लेना है अब जो आलो की स्टफिंग थी वो स्टफिंग को हम इसके अंदर रख देंगे और इसे अच्छी तरह से कवर कर लेंगे कवर करने के बाद में इसे हाथ की मदद से इस तरह से राउंड कर लेंगे और हलका सा इसे दबा देंगे तो कचोरी बनके तयार हो चुकी है इसी तरह से हमने सारी कचोरियां बना के तयार कर लेनी है तो यहां हमने सारी कचोरियां बना के तयार कर लिए अब इसे हम फ्राइ करेंगे तो हमने पहले से ही तेल गरम करने के लिए रख दिया था एक एक करके इसके अंदर हम कचोरी डालेंगे इन कचोरीों को हम धीमी आज पर क्रिस्पी होने तक फ्राइ करेंगे तो कचोरीयां फ्राइ हो चुकी हैं इन्हें अम एक बटन में निकाल लेंगे तो लीजिए टेस्टी एंड क्रिस्पी वरत वाली आलो की कचोरीयां तैयार हैं तो हमारी आज की रेसपी अगर आप सभी को पसंद आई हो तो हमारे वीडियो को लाइक एंड शेर जरूर कीजिए और हमारी नई नई रेसपी के नौटिफिकेशन के लिए बैल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा